है टेकीज वेलकम बैक तो मैं यूटूब चैनल टेकमान आरजे और आज हम जो है कि अपने जो किया का सेग्मेंट है अलग से अपना प्लेलिस्ट है उसके लिए हम लोग कुछ अन्बॉक्सिंग करने वाल है हम आज अपने किया में जो है तार शीट कवर्श लगाने वाले तो यह जो है राटी प्रांट के जो है तार शीट कवर्श में यहां पर नेरूल में लगा रहा हूं लपी के नजदीक में सो देखते हैं अभी कैसे दिखेंगे सो मैं अपने इसी वीडियो में डाल दूगा कि बिफोर यह कैसे दिख रहाता और आफ्टर इंस्टॉलेशन कैसे दिखेगा तो जो मेरी कार है वह वाइट कलर के में दूर से आपको बता देता हूं कर दो जो आपको कर एक रहा है कर आप अपार्ट को दो यह यह अपनी फाइट कलर की कार है तो इसके साथ यह पूरा सेट है एक प्रीमियम मटेरियल का सेट हमें दिखाया गया है तो इसका इन्होंने प्राइस ओर आल जो 70 कवर साथ जो नीचे लगते सेट के लिए और अच्छा बढ़िया रेट है तो देखते हैं अगर आपको लगता है कि इससे बढ़िया रेट हमें मिल सकता है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हो तो लेट सी हाव इट टेक्स कितना टाइम लगता है और और कवर्स लगाने का कैसे दिखता है त अब देख सकते है जो मेकानिक है वह यह सीट कवर्स लगाने के लिए सीट जो है कम्प्लीटली रिमूँ करेंगे आगे लेकर पूरी तरीके से और फिर उसके अंदर सीट कवर्स बैठेंगे तो इस अंस्कुरू द पासेट पीछे का से यह आगे का सीट जो है निकालने में आई थिंक इस इजी पीजी बट बैक सिट में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है बट अभी ये प्रोफेशनल है डेली वक करते तो आपिसली दे नो बेटर हाव तो दो इट ये जो है अभी बैक सिट निकालने की कोशिश चालो है तो आप थिनों ने ये रिमू कर दिये आई होब कि ये थोड़ा जेंटली इसको निकाले आप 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 सिट निकालने के बाद कुछ ऐसा नजारा है कि या सोनेट का कि इसका फिनिशिंग तो अच्छा है यहां पर थोड़ी सी जो गंदगी इसको साफ कर सकते हैं कि देखो आप सिलाई बुनाई का काम शुरू हो चुका है यह तारे निकल गई है सो बखेट फिटिंग के नाम पर इनोंने मुझे दो आप्शन पूछा था कि हम सिलाई जो है निकाल कि उसके अंदर से ले ले पिटिंग के लिए अच्छा आएगा बट मुझे था कि कि यह जो ओरीजिनल सिम्सम कवर्श को पाढ़ना नहीं था सो उन्होंने यह अलग आप्शन चूज किया है आप देख सकते हो कैसे यह कारीगर काम कर रहे है और अब यह जो है इन्होंने धागे निकाल लिये है इन धागों की मदद से वह अंदर फिट करेंगे उसे बांद दिखाई जाए तो चलिए हम उनके चेहरे का और उनका भी मान रख लेते हैं यह जो है अच्छी तरीके से टाय कर रहे है यह अभी आइस्ता आइस्ता से जो अपने एक्ट्वल सीट कवर्स है वो लग रहे है थोड़ा सा इन सीट कवर्स में डिपरेंट है जो पहले उन्हो पिनिशिंग तो अच्छा है बट इस थोड़ा सा ऐसे लगता है नीचे से की और थोड़ा सा इंप्रूमेंट हो सकता था तो चलिए अब यह इंप्रूमेंट जा लिए अभी देखते हैं इनका काम कैसे लगता हमें और यह जो सीट है पीछे की वो रेडी हो चुके बैठने grand deve है अब जो है आगेकी सीट का काम शुरू कर दिया इन्होंने आगे की सिंगल सीट है पाइलेट सीट इसका काम शुरू कर दिया है यह मेकानिकल पार्ट्स के साथ भी थोड़ा सा काम करना पड़ता है डर तो लगता है बट क्या करें हमें भी सीट कवर्ज बिठाने हैं और यह है पाइलेट सीट भी अल्रेडी कम्प्रीट हो चुकी है यह सब करते करते रात हो चुकी है और देखिए अब तक एक ही सीट कम्प्रीट हो गई है और बाकी सीट को अभी पिट करना बाकी है बहुत टाइम हो चुका है 3.30 पीम आ गया था मैं और यह अल्मोस 8.30 हो गया है और यह जो है हमारी खिया जो है वो आम रेस के साथ आती है त तो आम रेस्ट का फिटिंग बहुत अच्छे से इना ने किया पहले तो देखके मुझे लगाने तक यह बढ़ी अच्छा लग रहा है तो यह जो हमारा वर्क है सीट कवरिंग का वो हो गया है बट अभी लाइट की कमी के वज़े से हम सुभा दिखाएंगे बट अभी एक मैं दिखा देता हूँ कैसे दिख रहा है सीट कवर यह कुछ फुल ब्लैक ऐसे लुक आया है और नीचे भी जो है सेवेंडी कवर्स डाल दिये मैं इसका एक शॉट जो है मॉर्निंग शॉट डाल दूँगा इसी वीडियो में तब तक आप देख सकते हैं हाव इट लुक्स तो बिफॉर आफ्टर का वीडियो भी इसमें डाल दूँगा मैं तो आपको पता चलेगा देख सकते हैं आप पहले कैसे दिख रहा था और अभी कैसे दिख रहा है फुल यह ब्लैक में मैच हो गया कि यह जो है रात हो गई थी लगाते लगाते यह सारे सिट को वस है अब हमको डेख़ो एक कैसे दिख रहा है दिनकी रोश्णी में यह कुछ तुछ ऐसे दिख रहा है दिन के रोश्णी में बहुत ही अच्छी ब्लाइक ब्यूटी नजर आ रही अंदर से और यह इसका जो आम रेस्थ है बीच का आगे की सीट के वह यह जो ब्लाइक कलर है इसके साथ मैच भी हो रहा है और यह बहुत ही लाइक यूनीक सा है क्योंकि मैंने अब तक यह किया में यह वाला नहीं देखा अगर आप यहां पर देख सकते हैं यह रिंकल्स पड़े हुए थोड़े थोड़े और बीच के सीट पर भी है तो उन्होंने कहा है कि यह जैसे जैसे मिले कि इसको गर्मी होगी वैसे वैसे यह आयनी हो जाएगा इनका यह स्ट्रेट हो जाएगे सो ऐसे कुछ यह बैक सीट से सीट कवस दिख रहे हैं अगरे जो है यह दो फ्रेंट सीट्स है जो कि आप देख सकते हो कमेंड करके बताईए मुझे कैसे दीख रहे है आइधिंक कि यह मेरे हिसाब से बहुत प्यारे लग रहे है आगे कि सीट्स एकदम पाइड़िट सीट्स की तरह और यह देख सकते हो इसे सेवेंडी यह मैट सेवेंडी मैट्रेस है और यह सेम मैट्रेस है पीछे भी लगा हुआ है पीछे के पुट्रेस्ट में